Hi friends, this is Bibu Dutta from sahootechnoguide. आज का ये वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ bull extension board का unboxing and Review. अगर ये वीडियो आप हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। So friend, let get started. तो फ्रेंड्स, ये बुल ब्रांड का जो extensionboard है ये एक अच्छा क्वालिटी का extensionboard है। इसमें आपको इंडिविजुअल Switch का कंट्रोल मिल जाता है, जैसे कि पांच Socket दिया गया है तो पांच Socket का पांच Switch है, तो आप इंडिविजुअल जिसको चाहे ऑन ऑफ भी कर सकते हैं। और ये फायर रेजिस्टेंस के साथ आता है, जैसे कि 750 डिग्री तक भी अगर टेम्परेचर गया तो ये जो मेटल है ये मेल्ट नहीं होगा। और इसका जो केबल है वो भी अच्छा क्वालिटी का केबल दिया गया है। और उसके साथ साथ इसमें जो वायरिंग हुआ है वो ब्रास का सर्किट में हुआ है, मीन्स यहाँ पे कोई भी कॉपर का वायरिंग नहीं है, तो इसका ड्यूरेबिलिटी भी आपको डेफिनेटली अच्छा मिलेगा। और कंपनी आपको यहाँ पे दो साल का वारंटी भी देता है। तो ये जो प्रोडक्ट है ये आपको Amazon dot in में मिल जाता है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हूँ, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं उसका unboxing and Review. तो ये हमारा कोरियर बॉक्स पैक है, इसको हम ओपन कर देते हैं। तो ये हमारा बुल कंपनी का extensionboard है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे उसका कुछ डिटेल्स दिया गया है, जैसे कि ये बुल कंपनी का सेफ्टी सर्किट है, मैक्सिमम पावर जो है वो पच्चीस सौ वाट का है और यहाँ पे करंट जो है वो मैक्सिमम टेन एम्पियर का है और रेटेड वोल्टेज जो है वो टू फिफ्टी वोल्ट का है। और यहाँ पे आपको फायर रेजिस्टेंस मिल जाता है जो कि सेवन फिफ्टी डिग्री सेल्सियस तक फायर रेजिस्टेंस है इसमें। और इसमें आपको टेन थाउजेंड सर्किल ऑन ऑफ मिलता है। और नेक्स्ट जो है वो फाइव थाउजेंड सर्किल इंसर्टेशन मिल जाता है। और नेक्स्ट इंटीग्रेटेड ब्रास बार आपको मिलता है और थ्री मीटर का Five Socket है ये। तो ये साइड में भी उसका कुछ डिटेल्स दिया गया है, जैसे अगर आप मॉनिटर या टीवी वगैरह लगाते हैं तो दो सौ बीस वाट का इसमें आप यूज कर सकते हैं। वॉशिंग मशीन वगैरह भी लगा सकते हैं जो कि चार सौ वाट तक है, और हंड्रेड वाट का कोई भी डिवाइस लगा सकते हैं, एंड एट हंड्रेड वाट का कोई भी डिवाइस इसमें लगा सकते हैं और सिक्सटीन हंड्रेड वाट का कोई भी डिवाइस लगा सकते हैं। तो ये पांच डिवाइस अगर इतना पावर का आप लगाते हैं तो टोटल पच्चीस सौ वाट का होता है। मीन्स टोटल ये जो बॉक्स है इसमें पांच Socket दिया गया है, पांच Socket में टोटल जो है आप पच्चीस सौ वाट तक इसमें यूज कर सकते हैं। तो पच्चीस सौ वाट से ज्यादा आप लगा नहीं सकते। जैसे कि अगर पंद्रह सौ सोलह सौ वाट का दो तीन डिवाइस तक ठीक है, अगर ज्यादा पच्चीस सौ वाट से हो गया तो मे बी ये ट्रिप करेगा, तो उसके अंदर आपको यूज करना है। तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज लिखा गया है जो कि different standard plugs are available. Means आप दूसरा कोई भी कंट्री का जो पिन रहता है टू पिन या थ्री पिन वगैरह आराम से आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो सभी ये सपोर्ट करता है। तो यहाँ पे हम इसको ओपन कर देते हैं। तो ये हमारा सॉकेट है, जैसे कि आप देख सकते हैं मैं इसके ऊपर फिंगर रखा हूं तो यहाँ से उसका साइज का अंदाजा आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको तीन मीटर का वायर मिलता है। यहाँ पे दो ऑप्शन रहता है, आपको तीन मीटर एंड फाइव मीटर दोनों का रहता है, तो आप कोई भी एक चूज कर सकते हैं आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो यहाँ पे आप इसका पिन देख सकते हैं, काफी अच्छा क्वालिटी का पिन है। एंड यहाँ पे थ्री कोर का वायरिंग आपको मिलता है ये केबल में, और यहाँ पे बुल का ब्रांडिंग है। तो अभी हम हमारा extension board की तरफ आते हैं। ये काफी लाइट वेट है, जैसे कि आप हाथ में लेंगे तो आपको पता चलेगा काफी लाइट वेट है। तो यहाँ पे किसी भी टाइप का पिन आप यूज कर सकते हैं और ये लॉक भी हो जाता है। मीन्स जैसे नॉर्मली कुछ पिन रहता है, मैं आपको दिखाता हूँ, इस टाइप का अगर नॉर्मल पिन में आप कुछ भी इंसर्ट करते हैं तो वो लूज हो सकता है या कभी कभार वो थोड़ा सा निकल भी सकता है, बट यहाँ पे ये लॉक कर देता है। जैसे यहाँ पे आप उसका सॉकेट देख सकते हैं, ये कोई भी अगर पिन इसमें लगाते हैं तो लॉक भी हो जाता है। और यहाँ पे इंडिविजुअल स्विच दिया गया है जो कि ऑन ऑफ होता है। तो यहाँ पे इंडिविजुअल स्विच के साथ यहाँ पे एक इंडिकेटर भी दिया गया है। मीन्स कोई भी डिवाइस को अगर आप यहाँ पे लगाते हैं, जैसे मैं इसको प्लग इन कर देता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये लाइट जो है चालू हो गया। तो यहाँ पे रेड कलर का लाइट है और ये ज्यादा ब्राइट भी नहीं है। मीन्स जैसे अगर आप कोई भी जगह में इसको लगाते हैं तो रात के टाइम में भी ये लाइट ज्यादा चुभेगा नहीं, क्योंकि ये काफी डीम लाइट है। तो इसका बॉडी जो है ये हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस है, जैसे कि मैं आपको बताया था 750 डिग्री तक हाई टेम्परेचर रेजिस्टेंस है। तो नॉर्मल अगर आग लगता है या सर्किट में कुछ शॉर्ट सर्किट हो जाता है तो भी ये मटेरियल जो है ये जल्दी पिघलेगा नहीं। तो अभी हम इसका बैक साइड देखते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं वॉल माउंट के लिए भी दिया गया है। मीन्स दो जगह में आप इसको वॉल माउंट कर सकते हैं। उसके साथ साथ अगर आप कोई भी जगह में इसको लटका के रखना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। तो दो टाइप का यहाँ पे हुक दिया गया है, ये वॉल माउंट कर सकते हैं, ये दो साइड में दो स्क्रू लगा के वॉल माउंट कर सकते हैं, या इसको कोई भी जगह में से हैंग भी कर सकते हैं। एंड इसके अंदर जो वायरिंग किया गया है वो ब्रास में हुआ है। मीन्स ब्रास में एक सर्किट है, कंपनी के हिसाब से यहाँ पे ब्रास में एक सर्किट दिया गया है, वो सर्किट में इसका वायरिंग है, तो उस हिसाब से इसका ड्यूरेबिलिटी काफी बढ़ जाता है। नॉर्मली जैसे कोई भी अगर आप extension board वगैरह लेते हैं तो नॉर्मली उसमें कॉपर का वायर में वायरिंग होता है, बट यहाँ पे एक सर्किट लगाया गया है ब्रास का और उसमें इसका वायरिंग हुआ है। और नेक्स्ट बात करते हैं इसका बटन। यहाँ पे कंपनी के हिसाब से push button with silver contact दिया है। तो जैसे नॉर्मली रॉकेट स्विच वगैरह रहता है दूसरा extension board वगैरह में, बट यहाँ पे ये जो स्विच है ये अच्छा क्वालिटी का है और इसका ड्यूरेबिलिटी भी काफी अच्छा है। तो मैं यहाँ पे एक आईपैड का पिन लगा के आपको दिखाता हूँ। जैसे कि अगर आप कोई भी पिन लगाते हैं तो यहाँ तक ये नॉर्मली जाता है, उसके बाद आपको यहाँ पे पुश करना पड़ता है। तो पुश करने के बाद ये लॉक हो जाता है। जैसे नॉर्मली अगर आप इसको हिलाएंगे तो ये निकलेगा नहीं।
तो यहाँ पे कोई भी टाइप का आप पिन लगा सकते हैं। जैसे मेरे पास यहाँ पे एक थ्री पिन है जो कि साइज में काफी बड़ा है, तो इसके साथ मैं इसको भी लगा सकता हूँ। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं काफी गैप है। तो मेरे पास एक मैकबुक का भी चार्जर है, तो आप देख सकते हैं मैं तीनों को लगाया हूं, फिर भी थोड़ा सा गैप अंदर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम एक बड़ा वाला पिन लगाए हैं, तो यहाँ पे एक मीडियम साइज का पिन लगाए हैं, फिर भी यहाँ पे गैप है। मीन्स यहाँ पे वन पिन टू अनदर में जो गैप दिया गया है वो भी काफी अच्छा मेंटेन किया गया है। मीन्स आप बड़ा अगर पिन जैसे इस टाइप का लगा सकते हैं, उसके साथ छोटा भी आराम से लगा सकते हैं। तो जैसे मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे एक वन प्लस का चार्जर है, तो आप देख सकते हैं हम यहाँ पे दो बड़ा वाला पिन लगाए हैं और दो मीडियम वाला लगाए हैं, फिर भी यहाँ पे स्पेस बचता है, थोड़ा बहुत स्पेस भी यहाँ पे है। तो आप आराम से यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पे एक पतला वाला पिन आपको दिखाता हूँ। जैसे नॉर्मली कुछ कुछ आप ये लाइट टाइप का सामान खरीदते हैं तो उसका जो पिन रहता है वो काफी पतला रहता है, तो वो भी यहाँ पे आराम से लॉक हो जाता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ तक आराम से लगता है, उसके बाद लगाते हैं तो ये लॉक हो जाता है। और सबसे अच्छा बात है कि यहाँ पे इंडिविजुअल कंट्रोल है। जैसे नॉर्मली आप extension board वगैरह लेते हैं तो उसमें एक ही पावर ऑन कर दिए तो सभी सॉकेट में पावर आ जाता है, बट यहाँ पे आप इंडिविजुअल कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे कोई भी जगह में अगर आप लगाए हैं उसमें तीन चार डिवाइस लगाए हैं, तो कोई भी डिवाइस को अगर आप ऑन करना चाहते हैं तो इंडिविजुअल ऑन कर सकते हैं, किसी को ऑफ करना चाहते हैं तो इंडिविजुअल ऑफ भी कर सकते हैं। तो अभी हम ये extension board का फाइनल कंक्लूजन के बारे में बात करते हैं। जैसे कि इसका क्वालिटी भी काफी अच्छा है और यहाँ पे जो वायर भी मिलता है इसका क्वालिटी भी काफी अच्छा है, और इसमें आप किसी भी टाइप का पिन वगैरह यूज कर सकते हैं और ये लॉक भी होता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो इसका क्वालिटी एंड परफॉर्मेंस काफी अच्छा है। तो इसको आप आपका घर का कोई भी पर्पस के लिए यूज कर सकते हैं। बस आपको दो चीज के ऊपर ध्यान देना है। जैसे कि पहला, इसमें जितना भी डिवाइस आप कनेक्ट करते हैं तो 2500 वाट के ऊपर नहीं जाना चाहिए। अगर आप पांच डिवाइस यूज कर रहे हैं, दो डिवाइस यूज कर रहे हैं, तो 2500 वाट के ऊपर नहीं जाना चाहिए। एंड सेकंड, टेन एम्पेयर के ऊपर का कोई भी डिवाइस आपको यहाँ पे कनेक्ट नहीं करना है। और यहाँ पे कंपनी आपको दो साल का वारंटी भी दे देता है। तो ये प्रोडक्ट Amazon डॉट इन में मिल जाता है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हूँ, वहां से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये bull extension board का unboxing एंड Review का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको लाइक भी कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahoo technoguide. आपका दिन शुभ हो।